Hello friends, आज मैं जो इवनिंग स्नैक्स बनाने जा रही हूँ, बच्चों का भी फेवरेट है और बड़ों का भी। चलिए इस स्नैक्स को देख लेते हैं और ये स्नैक्स आप एक खाएँगे तो पूरा मन भर जाएगा। आपको लगेगा कि हम samosa खा रहे हैं। चलिए तब देख लेते हैं बनाने का प्रोसेस। हमने यहाँ पर लिया है एक कप पानी और ज़रूरत पड़ेगा तो इसमें डालेंगे। अब यहाँ पर हमने ले लिया है तीन पैकेट maggi. maggi को हम अच्छे से बना लेंगे और इसमें मसाला भी इसी टाइम डाल लेते हैं। अचानक आपके घर मेहमान आ गए तो इसे आप बनाकर सर्व कर सकते हैं। उनको तो बहुत पसंद आएगा, वो बता नहीं पाएँगे ये कैसे बनाए हैं। ये maggi मसाला इसमें डालकर अच्छे से हम इसको कुक कर लेते हैं और इसमें थोड़ा सा डाल देंगे चिली फ्लेक्स और ओरेगेनो। ये पिज़्ज़ा का भी स्वाद आ जाएगा, बहुत टेस्टी लगेगा ये खाने में। अब हम हाई फ्लेम में इसे पका लेंगे और थोड़ा-थोड़ा जब पानी रहेगा उसमें डाल देंगे चीज़। हमने यहाँ पर एक क्यूब चीज़ लिया है, इसको सारा डाल देंगे इस तरह से कद्दूकस करके। चीज़ डालने से जल्दी से ड्राई हो जाता है। अब पूरा पानी इसे ड्राई कर लेंगे, अच्छे से मिक्स करना है इसे और अच्छे से मिक्स जब हो जाएगा अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। थाली हो या प्लेट किसी में भी निकाल लेंगे और थोड़ा सा इसे मोटा रखेंगे और चौकर के आकार में इसे इस तरह से फैला देंगे। अब इसे सेट होने देते हैं पाँच दस मिनट के लिए। इस तरह से अच्छे से इस तरह से फैला देंगे। इसके बाद हम कटिंग लगाएंगे। जब तक ये सेट हो रहा है तब तक हम आटा गूंद लेते हैं। हमने यहाँ पर लिया है एक कप मैदा। आटा डालने के बाद इसमें थोड़ा सा मसाला डालेंगे। हमने यहाँ पर लिया है स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा यहाँ पर ओरेगेनो भी ले लिया है और चिली फ्लेक्स और एक चम्मच करीब यहाँ पर डालेंगे रिफाइन ऑयल। इसको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे सॉफ्ट आटा तैयार कर लेंगे। इसको सॉफ्ट ही करना है, टाइट करेंगे तो हम लोग फीलिंग नहीं कर पाएंगे, तो इसीलिए सॉफ्ट आटा इसे गूंदना है। अब हम लोग का आटा तैयार हो गया है। अब हम इसे काट लेते हैं। अब हम इसे चाकू के सहायता से या कटर के सहायता से आप काट सकते हैं।
आपके पास पिज़्ज़ा कटर नहीं है तो कोई बात नहीं, ये चाकू से भी आसानी से कट जाएगा। इस तरह से हम काट लेंगे लंबा लंबा पीसेस में। बीच में एक कट लगाएँगे, इसके बाद छोटा छोटा पीसेस कर लेंगे तो हम लोग को आसानी रहेगा इसे भरने में। अब हम एक लोई लेंगे, लोई को लेकर अच्छे से रोटी के आकार में लंबा लंबा पूरा इसे बेल लेते हैं। पहले आप लंबा ही बेलिएगा। इसके बाद हम इसको साइड में से काट लेंगे। चारों तरफ काटने के बाद हम यहाँ पर maggi का पीसेस को रख देंगे जो हमने पहले से काट कर रखा है, और इस तरह से साइज से इसे काट लेंगे। जो बाकी का हिस्सा है हटा देंगे। इसके बाद हम फोल्ड करेंगे इसे, इस तरह से दो फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद चाकू के सहायता से इस तरह से काट लेंगे लंबा लंबा में। इसके बाद क्या करेंगे, इस तरह से थोड़ा सा इधर पानी लगा लेंगे और ये आसानी रहेगा चिपकने में। तो इस तरह से हम राउंड राउंड करके इस तरह से चिपका देंगे। देखिए कितना सुंदर डिजाइन बन रहा है। देखिए इस तरह से डिजाइन बनाकर बच्चों को देने से बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं और उन लोग को डिजाइन चाहिए, कुछ भी बना दीजिए लेकिन डिजाइन से बना दीजिए तो उन लोग बहुत पसंद करते हैं। ये देखिए हमने इस तरह से डिजाइन कर लिया है और कितना सुंदर लग रहा है डिजाइन देखिए, और छानने के बाद तो और सुंदर लग जाएगा। इस तरह से हम बना लेंगे और थोड़ा सा इसे इस तरह से दबा देते हैं ताकि अच्छे से चिपक जाए। इसके बाद हम इस तरह से साइड से थोड़ा सा बंद कर देंगे ताकि maggi में ऑयल ना घुसे। और इतना अच्छा बनेगा ना, हम आपको बता नहीं सकते हैं कि इतना टेस्टी है, ये बहुत ही टेस्टी बनेगा। जब हम लोग का ऑयल हल्का सा गर्म होगा तब जाके हम यहाँ पर छोड़ेंगे। काहे कि जैसे samosa छोड़ते हैं ना हल्का गरम में, तो उसी तरह हम हल्का गरम में ही इसको भी छोड़ेंगे इस तरह से। इसके बाद हाई फ्लेम कर देंगे, अलट पलट देंगे। ये देखिए डिजाइन भी कितना सुंदर उभर कर आ रहा है और इसको बनाना बहुत ही आसान है और इसे देखकर बच्चे बहुत खुश हो जाएंगे। और देखिए बन के तैयार हो गया हम लोग का maggi रोल।